हेलो, नमस्कार। चलिए आज हम लोग का दूसरा दिन है। हम लोगों ने जो सीरीज़ चालू करी है 38 से 40 क्वेश्चन हर चैप्टर का एक, आज उसका सेकंड आपका एपिसोड। तो चालू करते हैं, समय नहीं ख़राब करते क्योंकि समय बहुत कीमती है और नीट की प्रिपरेशन के लिए हम लोग को समय अपना बचाना है। तो Sumo Biology में एक बार आपसे आप सबका फिर से स्वागत है। चालू करते हैं हम लोग आज का सेशन। पहला फर्स्ट चैप्टर से जो क्वेश्चन आ रहा है, the living organism can be unexceptionally, बिना किसी अपवाद के, distinguish from the non living things. तो लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में how can you differentiate between living and non living on the basis of their ability, growth and movement, cellular organization, metabolism, response to touch, reproduce. तो growth and movement, growth अगर यहाँ पे एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक उन्होंने मेंशन करी होती, growth दो तरह की होती है, एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक। एक्सट्रिंसिक growth वो है which occurs from outside by means of accumulation of some material over external surface. तो एक्सट्रिंसिक growth आपको माउंटेन्स वगैरह भी दिखा सकते हैं, माउंटेन और सैंड मॉल्स भी दिखा सकते हैं। लेकिन intrinsic growth which occurs from inside due to the increase in protoplasm, intrinsic growth can be shown only by the living. तो यहाँ पे उसने growth ब्रॉडर टर्म में यूज़ किया है, growth उसने डिफ्रेंशिएट नहीं किया एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक, तो हम growth को नहीं पकड़ सकते। मूवमेंट तो कार भी करती है, तो ये नहीं हो सकता। Cellular organization and metabolism, yes this is the, you should go with the cellular organization and metabolism. Cell, presence of single cell is must to sustain life. Life चलती रहे इसके लिए सेल का होना जरूरी है, क्योंकि मेटाबॉलिक जो रिएक्शन है, you can perform metabolic reaction outside the body of an organism in the test tube. Test tube में भी, लैब में भी कर सकते हैं। तो क्या टेस्ट ट्यूब को आप लाइफ कंसीडर करोगे, लिविंग बीइंग नहीं करोगे, क्योंकि तो टेस्ट ट्यूब आपको पता ही है नॉन लिविंग है। हालांकि उसमें टेस्ट ट्यूब में आपके जो रिएक्शंस हो रहे हैं वो लिविंग रिएक्शंस हैं। तो ये आपकी एनसीईआरटी की लाइन है, इससे परेशान मत होइएगा। और बहुत बच्चा इसको हर साल पूछता कि ये लिविंग रिएक्शन और लिविंग थिंग्स में क्या मतलब है। अरे भाई, वो रिएक्शन ऐसे हैं जो किसी लिविंग सेल के अंदर हो रहे हैं, तो जब आप उसको टेस्ट ट्यूब में परफॉर्म कर रहे हैं लैब में, तो रिएक्शंस तो वो लिविंग है, लेकिन वो टेस्ट ट्यूब लिविंग नहीं हो जाएगी क्योंकि सेल का होना जरूरी है। तो cell is the unit and basic thing of life. Life के लिए बेसिक यूनिट क्या है? सेल है। तो सेल का होना जरूरी है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन एंड मेटाबॉलिज्म, इसलिए हम कहेंगे कि बी आपका आंसर ठीक है। इसमें आपका आंसर response टू टच, तो response टू टच देखिए ये भी ब्रॉडर टर्म आपको बहला रहा है। रिस्पॉन्सिवनेस consciousness होता, consciousness, तो ये यहाँ पे फर्क हो जाता। टच टच तो टच स्क्रीन पैनल भी आता है आज की तारीख में, और आपका मोबाइल फ़ोन भी टच स्क्रीन है, तो response तो कर रहा है टच को। तो ये response टू टच अपने आप में एक ब्रॉडर टर्म है। और ये आपका अगर आप देखेंगे पिछले, फिर आप कंफ्यूज हो गए, अगर आप देखोगे 1990 के अराउंड और 97 के अराउंड ये क्वेश्चन आया था, तब वो response टू टच उन्होंने माना था, क्योंकि तब इस तरह के आपके टच को रिस्पॉन्ड करने वाली चीज़ें, नॉन लिविंग थिंग्स, ऐसी चीज़ें नहीं थी।
ठीक है, तो आज की तारीख में आप response टू टच को नहीं कह सकते। अगर यहाँ पे consciousness लिखा होता, consciousness and interaction with the surrounding environment, consciousness लिखा होता तो फर्क हो जाता। तो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन एंड मेटाबॉलिज्म को चुन लीजिए। रिप्रोड्यूस तो कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, हम इसको ऑन the base unexceptionally reproduce को नहीं पकड़ सकते, क्योंकि आपको पता है म्यूल ऐसे हैं जो स्टेराइल हैं, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। इसी तरह से आप भी जानते होंगे कि सर्टेन ह्यूमन कपल्स ऐसे हैं जो मैरिड हैप्पी डाइटेड life को अपना एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे due to the male infertility और फीमेल इनफर्टिलिटी। तो रिप्रोडक्शन अगर कोई कपल नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नॉन लिविंग है। तो रिप्रोडक्शन को भी हम लोग कैरेक्टरिस्टिक, डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक नहीं मानेंगे to differentiate between living and non living. Okay, तो आंसर इसका हो जाएगा आपका पहले ये वाला सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन एंड मेटाबॉलिज्म। ठीक, आगे चलिए। Nomenclature is governed by certain universal rule, which one of the following is contrary to the rule of nomenclature. Nomenclature के रूल किन्होंने दिए थे? कैरोलस लीनियस ने दिए थे। और उन्होंने क्या बताया था, जरूरत क्या थी? जरूरत ये थी कि ऑल ओवर the world कोई भी ऑर्गेनिज्म एक ही नाम से जाना जाए। तो उन्होंने जो लॉ दिए थे या कहिए कि रूल्स एंड गाइड क्राइटेरिया दिए थे, उसमें यह था जी बायनोमियल नॉमेनक्लेचर में कि डबल कंपोनेंट होंगे, दो कंपोनेंट होंगे, पहला जीनस बता रहा, दूसरा स्पेसिफिक एपिथेट बता रहा। पहला का अल्फाबेट जो है फर्स्ट अल्फाबेट कैपिटल है, दूसरे का first alphabet lower case alphabet है। और अगर ये इंग्लिश लैंग्वेज के हैं तो इनको लैटिनाइज किया जाएगा और प्रिंट्स में इटैलिक्स में किया जाएगा, हैंड रिटर्न है तो उसको अंडरलाइन कर दिया जाएगा। इतनी बातें याद रख लीजिएगा। Biological name are generally in Latin and written in italics, ठीक बात है। The first word in biological name refer genus, बिल्कुल ठीक बात है। सेकंड स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक बात है। Each species is given single name only but with two component, ठीक बात है। When written by hand their names are to be put bold, their names are to be underline, underline करना, बोल्ड लेटर में नहीं लिखना। तो ये वाला जो है ये वाला सूट नहीं करता नियम जो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के नियम थे। डी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलें। Choose the correct combination. Algal cell wall, algal cell wall किसकी बनी होती है? एल्गल सेल वॉल बनी होती है सेलुलोज, गैलेक्टेन्स एंड मैनेन्स। तो इसके आगे लिख लीजिए 3। सेल वॉल ऑफ बैक्टीरिया किसकी बनी? पेप्टिडोग्लाइकेन की। एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन का पॉलीपेप्टाइड है, इसके आगे लिखिए 4। Cell wall of fungus chitin की बनी होती है जो कि पॉलीमर है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन। इसके आगे लिखिए 2। Primary cell wall of higher plant cellulose, hemicellulose और पेक्टिन। तो 3 4 2 1 जहां पे होगा, 3 4 2 1 उसको चुन लीजिए, आगे बढ़िए। आपकी एनसीईआरटी की लाइन है। Which of the following statement is wrong? Which of the following statement is wrong for viroids? They lack a protein coat. Viroids सही है कि उनमें प्रोटीन कोट नहीं होता। वायरस क्या है? वायरस हमारा न्यूक्लियोप्रोटीन डीएनए या आरएनए और उसके चारों तरफ प्रोटीन का कोट है। वायरॉइड्स में प्रोटीन कोट नहीं होगा। स्मॉलर देन वायरस सही है। दे कॉजेज इन्फेक्शन सही है। Their RNA is high molecular weight, बस यही गलत है। Their RNA is of low molecular weight. तो वायरस और वायरॉइड, वायरॉइड हमारा कैसा है? लो मॉलिकुलर वेट का, और उसके चारों तरफ प्रोटीन की कवरिंग नहीं है, कैप्सिड नहीं मिलता।
आंसर बता दिया आपको, आगे बढ़ता हूं मैं, आगे चलिए। प्रायॉन्स क्या है? प्रायॉन्स ये हमारे ये इन्फेक्शियस एजेंट है और अननेचुरली फोल्डेड, बड़े अजीबो गरीब ढंग से फोल्डिंग हुए हुए प्रोटीन्स के पार्टिकल है। Misfolded proteins which have the ability to transmit misfolded shape to the normal variants of the same protein. तो ये नॉर्मल वेरिएंट जो सेम प्रोटीन है उसको भी मिसफोल्डेड कर देंगे। प्रायॉन्स के आगे आप लिखिए 1 के आगे 4। वायरस क्या है? वायरस है infectious agent that made of nucleic protein. ये infectious agent that make of nucleic acid and protein replicate only inside the living cell, only inside the living cell ये अपनी रेप्लिका बना पाएगा। वायरॉइड क्या है? अभी बात करी थी वायरॉइड क्या है, कि वायरॉइड में आप देखेंगे कि उसके चारों तरफ का खोल नहीं है। And infectious entity affecting plants, plants में ये कॉज करेगा infection, smaller than virus, virus से small and consisting only a nucleic acid. तो वायरॉइड के आगे आप लिख लीजिए 2, 3 के आगे 2, 4 के आगे लिखिए 1। वायरियन क्या है इसको देख लीजिए, शायद अपनी बुक में नहीं है, एक मिनट इसको होल्ड करके आप देख लेना अच्छे से। Virion the complete infective form of virus outside a host cell with a core of RNA and a capsid. इसको आप रख लीजिए, मेरे लेक्चर को पॉज करके इसको उठा लीजिएगा, देख लीजिएगा। तो हमारा क्या बना भाई, 4 3 2 1, 4 3 2 1, ये वाला इसका आंसर हो गया। ओके, चलिए आगे। Which of the following statement regarding virus is incorrect? They are non-cellular, non-cellular and they do not show characteristic of life until they enter a living body, living body, living host cell के अंदर enter हुए बगैर वो कैसे हैं, इनर्ट पार्टिकल हैं। तो ये बात भी ठीक, ये बात भी ठीक। They have ability to synthesize protein but nucleic acid can't be synthesized by them. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ये कह रहा है जी वो खाली क्या बना सकता है, खाली प्रोटीन बना सकता है, न्यूक्लिक एसिड नहीं बना सकता। ऐसा नहीं है, वो न्यूक्लिक एसिड भी बना सकता है, प्रोटीन भी बना सकता। तो ये स्टेटमेंट गलत है, गलत करिए, आगे बढ़िए। ऑल are parasite, ठीक बात है, all are parasite. Asexual reproduction in alga occurs by different spores. The most common is zoospores. ये आपकी NCERT की लाइन है और ये कुछ नाम है जो आपको asexual reproduction में स्पोर फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। अप्लानोस्पोर, एकाइनिड्स और एथनोस्पोर्स। पूछा आपसे क्या जाएगा, पूछा आपसे यही जाएगा। जूस्पोर्स मोस्ट कॉमन आपका एसेक्सुअल स्पोर है एल्गा में, तो ए आंसर है इसका, आपकी NCERT की लाइन है। पेज नंबर 30 पे मेंशन है। Male gametes are flagellated. Flagellated male gametes किसमें मिल रहा है, तो आप देखेंगे कि 2 से 8 आपको क्लोरोफाइसी में, ये आपकी जो चार्ट बना हुआ उस चार्ट में लिखा है, बाकी लैंग्वेज में नहीं लिखा। तो 2 से 8 आपको मिल रहे हैं फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट जो इक्वल है और अपाइकल है। 2 आपको ये मिल, सॉरी 2 से 8 फ्लैजिला की प्रेजेंस मिल रही है गैमीट में। तो क्लोरोफाइसी के जो मेंबर हैं उस पर फ्लैजिला का नंबर 2 to 8 है और वो अपाइकल पोजीशन में है, इक्वल में है क्लोरोफाइसी में। फियोफाइसी में ये नंबर 2 हो जाएगा और ये हो जाएंगे कैसे, लेटरल हो जाएंगे, छोटे बड़े हो जाएंगे। और रोडोफाइसी में ये 0 हो जाएगा। तो एक्टोकार्पस को उठा लीजिए, एक्टोकार्पस हमारा फियोफाइसी का एग्जाम्पल है। स्पाइरोगेरा ग्रीन एल्गा का एग्जाम्पल है, लेकिन स्पाइरोगेरा में फ्लैजिला नहीं मिलता। पॉलीसिफोनिया रोडोफाइसी का मेंबर है, रोडोफाइसी के मेंबर में आपको मिलेगा नहीं। एनाबेना, अब ये बात ध्यान से सुनना जो कान खोल के बिल्कुल, नीट का ये क्वेश्चन है, नीट में आ चुका है। एनाबेना ये किसका रिप्रेजेंटेशन है, साइनोबैक्टीरिया का, ब्लू ग्रीन एल्गा का। ब्लू ग्रीन एल्गा, इसमें कोई भी सेल ऐसी नोन नहीं है जिसमें फ्लैजिला हो। Blue green alga cyanobacteria non flagellated होते हैं। Polysiphonia red alga non flagellated होते हैं। स्पाइरोगेरा ग्रीन एल्गा में आपको 2 to 8 मिल सकते हैं, लेकिन स्पाइरोगेरा एक ऐसा है जो आपको दिखाएगा isogamy with non motile, non motile है, फ्लैजिला नहीं है स्पाइरोगेरा में। तो एक्टोकार्पस इसका आंसर हो गया, ठीक है, फियोफाइसी का मेंबर है। इतनी जल्दी क्यों बोल रहा हूँ बेटा, दिन बचे हैं 30 केवल, 40 केवल। तो ये आपका आंसर हो गया एक्टोकार्पस। चलिए, which one is the wrong statement? Brown alga has chlorophyll A, C and fucoxanthin, ठीक बात है। Archegonia are found in bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, ठीक बात है। फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आर्किगोनिया होता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एंथ्रीडियम है। Mucor है biflagellate zoospores, haploid endosperm is typical feature of gymnosperm. Gymnosperm में एंडोस्पर्म जो है प्रायर टू फर्टिलाइजेशन बनेगा, जबकि एंजियोस्पर्म में ये बनेगा आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो सिनगैमी जो हमारे दो सेंटर सेल में पोलर न्यूक्लियाई है, ये एंटीपोडल सेल चलाजल एंड पे, ये इधर आपका एग अपरेटस, बीच में एक एक दो किनारे सिनर्जिड, यहाँ पे दो पोलर हेप्लॉइड न्यूक्लियाई, इनके फ्यूजन से बना डिप्लॉइड सेकेंडरी न्यूक्लियस, और इससे जाके एक मेल न्यूक्लियस फ्यूज हो जाएगा तो ये बन जाएगा ट्रिप्लॉइड। तो ट्रिप्लॉइड होता है endosperm in case of angiosperm के केस में, पोस्ट फर्टिलाइजेशन बनता है, ध्यान से सुन लो। जिम्नोस्पर्म में ये हेप्लॉइड होता है, प्री फर्टिलाइजेशन बनता है, तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है। गलत क्या है, Mucor has biflagellate zoospore, Mucor में बाइफ्लैजिलेट जूस्पोर्स नहीं होते। तो इसके लिए थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन पढ़ लीजिए, Mucor has biflagellate zoospores, ये करेक्ट आंसर है क्योंकि ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Mucor belongs to kingdom fungi, fungi को बिलोंग करता है, डिवीजन जाइगोमाइसिटीज, जाइगोमाइकोटा और zygomycetes one of the same thing. Zygomycota have sexual spores called zygospores and most of them lack flagella. Flagella नहीं मिलेगा, नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं। ये आपके नीट का क्वेश्चन है, आ चुका है। Which of the following statements about certain given animals is correct? Roundworm, Aschelminthes, pseudocoelomate. तो एस्केलमेंथीज को बोल रहा है कि ये सीडोसिलोमेट है, ठीक है जी। तो प्लेटीहेलमिन्थीज हमारे Platyhelminthes से आपको 3 जर्म लेयर मिल जाएंगी, वो एसिलोमेट होता है। उसके बाद एस्केलमिन्थीज हमारा ये सीडोसिलोमेट होता है, और उसके बाद एनिलीडा से आपको ट्रू सिलोम मिल जाएगा। तो पहला ही एग्जाम्पल जो आपको दिया आंसर ठीक है, अच्छे से देख लीजिए, सीडोसिलोमेट है क्योंकि इसमें जो मीजोडर्म लाइंड, मीजोडर्म के स्कैटर्ड पाउचेस मिलेंगे, और ये हमारी बॉडी कैविटी ये मीजोडर्म से लाइंड नहीं है, रादर उसकी जगह पे स्कैटर्ड पाउचेस ऑफ मीजोडर्म है। That's why that this type of coelom, this type of body cavity is known as pseudocoelom. True coelom क्या है? True coelom is the body cavity between gut wall and body wall. Gut wall और बॉडी वॉल के बीच में कैविटी अगर बन जाए और मीजोडर्म से लाइन हो तो उसको हम लोग बोलते हैं ट्रू सिलोम। ट्रू सिलोम आपको मिलेगी कहाँ से? Annelida onwards, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Hemichordata, Echinodermata, Hemichordata and Chordata, इन छह में आपको मिलेगी ट्रू सिलोम। तो राउंड वॉर्म आपके सीडोसिलोमेट है, बिल्कुल ठीक बात है। मोलस्का सेसिलोमेट बोल रहा है, सिलोमेट होते हैं। इंसेक्ट सीडोसिलोमेट नहीं, सिलोमेट होते हैं। फ्लैट वॉर्म सिलोमेट नहीं, ए सिलोमेट है फ्लैट वॉर्म। प्लेटेलमेंथीज में आपको 3 जर्म लेयर मिलेंगी लेकिन अभी बॉडी कैविटी नहीं मिलेगी, तो ये ए सिलोमेट है। ये तीनों ही आपके नीचे वाले जो हैं स्टेटमेंट, वो तीनों स्टेटमेंट गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। सही कौन सा है? राउंड वॉर्म सीडोसिलोमेट होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। इसको उठा लीजिए, आगे बढ़िए। Which one of the following characteristic feature always hold for the corresponding group of animals? Cartilaginous endoskeleton Chondrichthyes में मिलता है और इसका कोई भी एक्सेप्शन नोन नहीं है, यही ठीक है। वाइविपेरी कह रहा है जी, vivipary possess a mouth, viviparous, viviparous होगा कौन? मेमेलिया। तो मेमेलिया के कुछ मेंबर ऐसे हैं जो ओवीपेरस है, प्लेटिपस हमारा ओवीपेरस है, तो ये जरूरी नहीं कि हमारा मतलब ये वाइविपेरस मेमेलिया में आपको इसका एग्जाम और एक्सेप्शन ना मिले। Mouth with upper and lower jaw Chordata, तो कॉर्डेटा में ग्नैथोस्टोमेटा ऐसे हैं जिसमें आपको देखेंगे कि जॉ नहीं मिलता। Three chamber heart with one completely incompletely divided ventricle Reptilia, तो आपके क्रोकोडाइल में 4 चैम्बर्ड हार्ट मिलता है, तो ये भी इसका भी एक्सेप्शन है, इसका भी एक्सेप्शन है, इसका भी एक्सेप्शन है। उन्होंने पूछा कि कौन सा ऐसा है ग्रुप जिसमें आपको एक्सेप्शन नहीं मिल रहा, कॉन्ड्रिक्थीज कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन में हमको एक्सेप्शन नहीं मिल रहा। आगे बढ़िए, अब फिर से आया which of the flying following are correctly match with respect to their taxonomic classification. Pisces में बोल रहा flying fish, cuttle fish, silver fish. Silver fish Arthropoda का मेंबर है, जिसको हम लोग सिल्वर फिश या इंसेक्ट है, या आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, पाइसिस का मेंबर नहीं है। Earthworm, spider, scorpion, leech, Annelida. तो स्पाइडर और स्कॉर्पियन किसके हैं? स्पाइडर और स्कॉर्पियन हमारे आर्थ्रोपोड है, एनिलीड नहीं है। House fly, butterfly, tsetse fly, silver fish, Arthropoda यही ठीक है। House fly, butterfly, tsetse fly और सिल्वर फिश ये सारे के सारे हमारे इंसेक्ट हैं, आर्थ्रोपोडा बिल्कुल ठीक बात है। Sea anemone, sea urchin, sea cucumber, तो सी एनिमोन हमारा सीलेंट्रेट है, सी अर्चिन, सी कुकम्बर हमारे इकाइनोडर्म है, तो ये आपका सी एनिमोन की वजह से ये भी नहीं बनता, तो ये आपका आंसर हो गया इसमें कौन सा? House fly, butterfly, tsetse fly and silver fish.
ठीक है जी। Sycons belong to a group of animal which are best described at. Sycon जो हमारा एक ग्रुप ऑफ एनिमल में आ रहा है उसको हम कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं? Multi cellular with gastrovascular system, gastrovascular system Coelenterata का है, साइकॉन आपका पोरीफेरा का है। Multi cellular having tissue organisation but no body cavity, इसको चुन लीजिए कि ये मल्टी सेलुलर है जिनमें आपको टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन मिल रहा है क्या इसमें? इसमें टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन नहीं मिल रहा, इसको चुनिए multi cellular without tissue organisation. Sorry, इसमें सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन मिलता है तो ये गलत हो गया था, एक्सक्यूज मी, सॉरी, माफ़ी चाहूँगा। इसमें आपने multi cellular with gastrovascular system, ये आपका सीलेंट्रेट, मल्टी सेलुलर टिश्यू, इसमें आपको पॉरीफेरा के मेंबर्स में सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन मिल रहा, तो इसको चुन लीजिए आप, multi cellular without any tissue level organisation. D is the right answer. Yes, D is the right answer. Sycons belong to the Porifera. Members of this phylum commonly known as sponges, pore bearing animals इनको हम लोग बोलते हैं। मोस्ट प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है, तो ये हमारे Porifera having cellular level of organisation, जो सेलुलर लेवल का ऑर्गेनाइजेशन दिखाते हैं। मैच the following, match करिए। चलिए, बेसल, बेसल आपको प्लासेंटेशन, प्लासेंटेशन क्या है? ओव्यूल कैसे लगा हुआ है ओवेरियन कैविटी में वॉल से, उस हिसाब से उसको प्लासेंटेशन हमारा ऑर्गेनाइज कैसा उसका ओरिएंटेशन है, किस हिसाब से attachment of ovule with the help of placenta to the ovarian cavity, that is known as placentation. Basal किस में मिलेगा? मैरीगोल्ड में। फ्री सेंट्रल, पैराइटल, एक्सियल और हमारा मार्जिनल। फ्री सेंट्रल किस में मिल रहा है? फ्री सेंट्रल हमारा डायंथस में मिल रहा है। पैराइटल किस में मिल रहा है? पैराइटल हमारा आर्जीमोन में मिल रहा है। एक्सियल किस में मिल रहा है? एक्सियल हमारा लेमन में मिल रहा है। मार्जिनल हमारा पी में मिल रहा है। तो बेसल के आगे आप लिख लो जी 4, सिंगल होगा, बेस पे होगा। फ्री सेंट्रल में पार्टीशन नहीं है, सेप्टा फॉर्मेशन नहीं हुआ है। फ्री सेंट्रल का एग्जांपल हमारा डायंथस 1 लिख लीजिए। पैराइटल का एग्जांपल हमारा आर्जीमोन, आर्जीमोन और मस्टर्ड होते हैं, 5 पे ये आ गया। एक्सियल का एग्जाम्पल हमारा लेमन हो गया, थर्ड पे लिख लीजिए। और मार्जिनल का एग्जाम्पल हमारा पी हो गया। वेंट्रल सूचर पे अटैच होंगे ओव्यूल, ये हमारा मार्जिनल बनाता है। इसके आगे आप लिख लो 2, तो 4 1 5 3 2, 4 1 5 3 2 आंसर हो गया आपका सी। ठीक है जी, तो अच्छे से इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। एक्सियल में आप देखेंगे कि वो बिल्कुल यहाँ पे एक्सिस पे है और सेप्टा फॉर्मेशन हो गया है, मल्टीलोकुलर हो जाएगी ओवेरी एक्सियल में। पैराइटल में वो पेरिफेरी पे लगे होंगे, इनर वॉल पे।
पेरिफेरी में इनर वॉल पे लगे होंगे, बेसल में बेस पे होंगे, एक ही होगा बेस पे होगा। तो ये सारे के सारे आपके रट्टा मार लीजिएगा एग्जाम्पल समेत अपना एनसीईआरटी का। आंसर हमारा C 41532। Okay, basal में ओवेरी यूनिलोकुलर है, सिंगल ओव्यूल है, बेस पे लगा। फ्री सेंट्रल में ओवेरी यूनिलोकुलर है, ovules are borne on the axis in the centre, septa is absent, septa absent है इसलिए चैम्बराइजेशन, उसमें आपको चैम्बर फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। मार्जिनल में वेंट्रल सूचर पे होगा, unilocular forms are ridge along the ventral suture of the ovary. ठीक, चलिए आगे। How many plants in the list below have marginal placentation? तो मार्जिनल प्लासेंटेशन किसमें मिल रहा हमको? मार्जिनल प्लासेंटेशन हम लोग को मिल रहा है फैमिली फैबेसी के मेंबर में। तो मस्टर्ड हमारा क्या है? मस्टर्ड फैमिली फैबेसी का मेंबर नहीं है। ग्राम हो जाएगा, पहला हमारा ग्राम हो गया, अरहर हो गया, ग्राम, अरहर, मूंग हो गया, पी हो गया, और हमारा ल्यूपिन हो गया, और हमारा ट्यूलिप, ट्यूलिप हमारा हो गया जी लिलिएसी का एग्जाम्पल, और हमारा सनहम्प हो गया। तो इसमें 6 आपके आंसर हैं जो आपका 6 मिल रहे हैं किसमें? फैमिली फैबेसी के मेंबर, और जो आपको ये दिखा रहे हैं मार्जिनल प्लासेंटेशन। लिलिएसी और सोलेनेसी में कैसा मिल रहा है? एक्सियल मिल रहा है। तो लिलिएसी और सोलेनेसी के मेंबर, सोलेनेसी के मेंबर आप यहाँ पे छोड़ दीजिए। कोल्चिसिन हमारा, अनियन हमारा, अनियन, कोल्चिसिन और ट्यूलिप हमारे क्या है? ये लिलिएसी के एग्जाम्पल है। चिली और आपका टोबैको हमारा फैमिली सोलेनेसी के मेंबर है। तो आपके क्या हो गए? 1 2 3 4 5 6, 6 मेंबर ऐसे हैं जो आपको दिखा रहे हैं कौन सा मार्जिनल प्लासेंटेशन। ठीक है जी, चलिए आगे चलूँ। हाँ देखिए यहाँ आ गया सोर्सेज, अरहर, ग्राम, मूंग, सोम, soybean, edible soybean, Indigofera, sunhemp, Sesbania, Trifolium, lupin, sweet pea, ये सारे के सारे आपके बुक के एग्जाम्पल हैं, इनको आपको रटना पड़ेगा। और हमारे फैबेसी के जिसमें आपको मार्जिनल प्लासेंटेशन मिल रहा। Marginal placentation is the characteristic feature of family Fabaceae. Gram, arhar, sunhemp, moong, pea, lupin belongs to Fabaceae, 6 answer हो गया। Mustard belong to Cruciferae, mustard Cruciferae को बिलोंग कर रहा, तो मस्टर्ड में आपको पेराइटल प्लासेंटेशन मिलेगा। अभी मैंने पिछली स्लाइड पे क्या बोल दिया मस्टर्ड, शायद देख लीजिएगा, शायद मेरे मुंह से गड़बड़ निकला। मस्टर्ड हमारा क्रूसीफेरी का मेंबर है। Tomato, brinjal, potato, spice, chilli हमारा medicine, belladonna, fumigatory, tobacco, ornamental, petunia, ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं? ये सारे एग्जाम्पल है आपके सोलेनेसी के। Axial placentation is present in family Solanaceae and Liliaceae, ये लिख लीजिएगा, आपकी बुक में मेंशन नहीं है और आप हो सकता है आपको गलती लग जाए। Tulip colchicine belong to Liliaceae. तो ये अब हमारा कौन सा एग्जाम्पल आंसर हो गया? 6 आंसर हो गया।
हाँ जी, तो क्वेश्चन है हमारा, match the following cell structure with its characteristic feature. Tight junction, tight junction ऐसे बनते हैं कि किसी भी तरह की लीकेज नहीं होगी, तो cytoplasmic channel to facilitate establish a barrier to prevent leakage. इसके आगे एक लीजिए एपिथेलियल सेल में बनते हैं और इस तरह का टाइट जंक्शन दो सेल्स के बीच का जंक्शन है। एपिडर्मल सेल्स में जो जंक्शंस बन रहे हैं उनके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। टाइट जंक्शन एपिडर्मल सेल्स में आपको मिलेंगे और इस तरह का होगा कि एक सेल से दूसरे सेल के बीच किसी तरह की लीकेज नहीं। इसके आगे लिख लीजिए थर्ड, एडेरिंग जंक्शन, सीमेंटिंग का काम करेंगे, cementing neighbouring cells together to form sheet. इसके आगे आप लिख लीजिए 1 3 1। Gap junction, gap junction इससे है कि कुछ थोड़ा बहुत वो अलाउ कर देंगे, साइटोप्लाज्मिक ब्रिज बन जाएगा जिससे कि ट्यूबुलर प्रोटीन्स की सहायता से एक्सचेंज ऑफ मटेरियल हो सके, साइटोप्लाज्मिक चैनल स्टैब्लिश हो गए जिससे कि कम्युनिकेशन एडजेसेंट सेल्स के बीच में हो सके। इसके आगे लिख लीजिए 4, synaptic junction, synaptic junction transmit information through chemicals to another cell. तो न्यूरॉन के बीच में आपको ये साइनेप्टिक जंक्शन मिलेगा और विद the help of आपके विद the help of जो हमारे बन रहे हैं न्यूरोट्रांसमीटर उसकी सहायता से हो जाएगा। ठीक है जी, ओके। तो इसके आगे आप लिख लीजिए 3। हाँ जी, तो टाइट जंक्शन के आगे आपने लिखना है कि किसी भी तरह की कोई लीकेज नहीं। ए के आगे आपने लिख लेना है 3, एडेरिंग जंक्शन सीमेंटिंग का काम करेगा। इसके आगे आप लिख लेना 2, गैप जंक्शन साइटोप्लाज्मिक ब्रिज बना देगा, अलाउ कर देगा 4, और साइनेप्टिक के आगे आपने लिखना है 2, दो न्यूरॉन्स के बीच में 3 2 4 3। एडेरिंग जंक्शन के आगे ट्रांसमिट इंफॉर्मेशन, एडेरिंग जंक्शन के आगे सीमेंटिंग 3 1 3 1 4 2। तो 3 1 4 2 हमारा आंसर हो गया, ये वाला आंसर हो गया सी। ओके जी, ये आपके जंक्शंस के बारे में, दो सेल्स के बीच में जो जंक्शन बन रहा है उसके बारे में जानकारी। चलिए आगे चलते हैं। अगला कह रहा है match the column 1 with column 2। Column 1 में गोल्जी अपरेटस, गोल्जी अपरेटस का क्या काम है? Golgi apparatus formation of glycoprotein, glycosylation करता है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड बनाएगा। लाइसोसोम्स का क्या काम है? लाइसोसोम्स में हमारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, डाइजेशन कर सकता है। लाइसोसोम्स में हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होने की वजह से डाइजेशन कर सकता है, डाइजेस्टिंग बायोमोलिक्यूल्स। इसके आगे आपने लिख लेना है 2। और ये एंजाइम्स एक्टिव किस पे होते हैं? 4.5 to 5 pH पे एक्टिव होते हैं, एसिड हाइड्रोलाइसिस कहलाते हैं। Mitochondria is the site of cellular respiration, इसके आगे आपने लिख लेना है 2। लाइसोसोम के आगे आपने लिखना है 4, सॉरी लाइसोसोम के आगे 4, 3 4 2। और ribosomes synthesis of protein, protein synthesis की यूनिट है, तो 3। गोल्जी बॉडी ग्लाइकोसिलेशन कर रहा, formation of glycolipid and glycoprotein कर रहा। Golgi body lysosomes digesting micro biomolecules कर रहा। माइटोकॉन्ड्रिया सेलुलर रेस्पिरेशन की साइट है, राइबोसोम सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन। ये हो गया मैच हमारा।
Choose the incorrect statement. Sucrose is a type of reducing sugar, सही है। GLUT4 is insulin dependent glucose transporter, सही है। Concanavalin is a pigment, concanavalin is pigment नहीं है, कॉनकैवेलिन ये हमारा स्टेटमेंट गलत है। हाँ, पिगमेंट में आपके आएंगे एंथोसाइनिन और carotenoids. Arachidonic acid contain 20 carbon atom in it, ये भी सही है। तो स्टेटमेंट कौन सा गलत है? कॉनकैवेलिन लेक्टिन है, हमारा पिगमेंट नहीं है, it is lectin. ये आपके बायोमोलिक्यूल के चैप्टर में ये दिया हुआ है। लेक्टिन है कॉनकैवेलिन, पिगमेंट नहीं है, पिगमेंट है कैरोटीनॉइड और एंथोसाइनिन, सो बाकी के सही, ये गलत। चलिए, in somatic cell cycle, somatic cell cycle में क्या हो रहा है? A short interphase is followed by long mitotic phase. Mitotic phase तो 5% और हमारा ज़्यादातर समय वो इंटरफेज में, तो शॉर्ट इंटरफेज ये स्टेटमेंट सही नहीं हो सकता। RNA replication take place in G1 S phase में होता है, ये भी स्टेटमेंट गलत है। In G1 phase DNA content is double, S phase में डीएनए कंटेंट डबल होगा, ये भी गलत हो गया। In anaphase duplicated chromosome split, ये हमारी बात हो रही सोमैटिक सेल की, तो सोमैटिक सेल में ये स्प्लिट होगा 20 से और आधा उधर चला जाएगा, आधा इधर चला जाएगा अपोजिट पोल पे। तो एनाफेज में यही होता है कि स्प्लिट हो जाता है क्रोमोसोम इंटू 2। तो duplicated chromosome splits and two chromatid move towards opposite pole, ये स्टेटमेंट ठीक है। सोमैटिक सेल डिवीजन में ये काम आठवें वाला डी वाला काम होगा। Transpiration and root pressure cause water to rise in plant, NEET का है, नीट का है question. Transpiration and root pressure cause water to rise in plant by transpiration से पुलिंग फोर्स जनरेट हो रही है और रूट प्रेशर से उसको धकेला जा रहा, पुश किया जा रहा, तो ये कहलाएगा आपका pushing and pulling it respectively. Transpiration जो वाटर वेपर बन के उड़ रहा आपकी लीफ से, उससे transpiration negative hydrostatic pressure develop होगा, सक्शन प्रेशर डेवलप होगा, तो पूरा का पूरा वाटर कॉलम खिंचता चला जाएगा ऊपर की तरफ। रूट प्रेशर हमारा बन रहा है due to the active absorption of water, तो उसकी वजह से रूट प्रेशर की वजह से थोड़ा बहुत पुल हो जाता है ऊपर की तरफ, कौन पुश हो जाता है ऊपर की तरफ, थोड़ा बहुत पुश हो जाएगा वाटर, तो रूट ये हो जाएगा हमारा इसका आंसर। ट्रांसपायरेशन से पुलिंग इफेक्ट जनरेट हो रहा है, पुशिंग एंड पुलिंग, तो और रूट प्रेशर की वजह से पुशिंग इफेक्ट जनरेट हो रहा है, pulling and pushing it respectively. Answer हो जाएगा D, pulling and pushing it respectively, ये वाला जवाब आपका ठीक है। ट्रांसपायरेशन की वजह से पुलिंग फोर्स और रूट प्रेशर की वजह से पुशिंग हो रही है।
Deficiency symptom of nitrogen and potassium is first visible in. तो नाइट्रोजन और पोटेशियम हमारे रेडली ट्रांसपोर्ट हो सकता है, इनका मूवेबल सब्सटेंसेज हैं, हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं। नाइट्रोजन और पोटेशियम हमारे मिनरल्स ऐसे हैं जो आसानी से मूव हो सकते हैं, और जो मिनरल्स आसानी से मूव हो सकते हैं with in the plant cells, उनके बारे में अगर सीनेसेंस या डेफिशिएंसी के जो इफेक्ट आएंगे वो किस कहाँ पे आएंगे, सबसे पहले ओल्डर लीव्स पे आएंगे, क्योंकि ओल्डर लीव्स से इनका ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा यंगर लीफ की तरफ। तो सबसे पहले कहाँ पे आएंगे सिम्टम्स, सीनेसेंट लीफ पे आएंगे, यंग लीफ पे बाद में आएंगे। Correct answer senescent leaf. Generally nutrient deficiency in plant occurs when a nutrient is insufficient in the growth medium or cannot be absorbed or assimilated by the plant due to unfavorable environmental condition. बोल रहा है जी डेफिशिएंसी तब होती है या तो मिनरल सॉइल में ही कम हो, या growth मीडियम में कम हो, या उसको प्लांट एब्जॉर्ब करने में उतना एफिशिएंसी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा, या अनफेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशन की वजह से उसको यूज़ नहीं कर पा रहा, उसके पास है तो यूज़ नहीं कर पा रहा, तो डेफिशिएंसी सिम्टम्स आ जाएंगे। और डेफिशिएंसी सिम्टम्स सिनेसेंट पार्ट्स में पहले विजिबल हो जाएंगे उन न्यूट्रिएंट्स के जो आसानी से मूव हो सकते हैं विद इन the plant, ठीक है। और जो फिक्स होते हैं उनमें यंग में आएंगे। PGA as the first carbon fixation product was discovered in photosynthesis of alga by scientist. By scientist किसने डिस्कवर किया था? काल्विन ने। तो एल्गा में डिस्कवर किया था, काल्विन ने डिस्कवर किया था, और वो एल्गा था हमारा क्लोरेला। क्लोरेला पे काम करते हुए इन्होंने डिस्कवर किया था। आंसर आपका एल्गा पे, और साइंटिस्ट काल्विन, मालविन काल्विन और क्लोरेला याद रख लीजिएगा, ये आपकी बुक में दिया नहीं हुआ एनसीईआरटी में, क्लोरेला पे काम करते हुए। और जहाँ पे भी आपको लगे कि थोड़ा सा कंटेंट मैंने कम पढ़ा, समय कम है, आप वीडियो को पॉज करके इसको कॉपी कर लोगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे और अपना बैठ के आराम से पढ़ लोगे। मेरे को थोड़ा सा स्पीड में पढ़ाना पड़ेगा आप लोग को। डार्क रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस कहाँ हो रहे हैं? तो क्लोरोप्लास्ट में आप देखेंगे क्लोरोप्लास्ट डबल मेम्ब्रेन बाउंड है। क्लोरोप्लास्ट भी आपको सैक लाइक स्ट्रक्चर थाइलाकॉइड मिल रहा है। थाइलाकॉइड एक के ऊपर एक के ऊपर ग्रैना बना देंगे। ये ग्रैना एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं? स्ट्रोमा लैमेले। और ग्रैना पे ये आपका PS1 PS2 और ग्रैना पे ये आपका ETS। तो इसमें आपका लाइट रिएक्शंस हो रहा है, लाइट रिएक्शन से आपका बन जाएगा ATP, NADPH2 और साथ में ऑक्सीजन भी लाइट रिएक्शन का ही बाई प्रोडक्ट है। उसके बाद आपके स्ट्रोमा में हो जाएगा फोटो डार्क रिएक्शन और बन जाएंगे हमारे कार्बोहाइड्रेट। तो पूछ रहा डार्क रिएक्शन फोटोसिंथेसिस कहाँ हो रहा है? स्ट्रोमा में हो रहा। तो यह आपका ग्रेना थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे नहीं, स्ट्रोमा लैमेले मेम्ब्रेन पे नहीं, स्ट्रोमा आउटसाइड फोटोसिंथेटिक लैमेला। ये इस पर टिक लगाइए, 4 पॉइंट पर करिए, आगे बढ़िए।
Which of these statement is incorrect? Glycolysis operates as long as it's supplied with NAD that can pick up hydrogen atom. बिल्कुल ग्लाइकोलिसिस तब तक होता रहेगा जब तक कि NAD plus आता रहेगा और रिड्यूस होता रहेगा NADH plus H2 में। Enzyme of TCA cycle are present in mitochondrial matrix. Mitochondria के मैट्रिक्स में TCA cycle के एंजाइम है। ऑक्सीडेटिव फास्फो, ये भी बात ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में TCA cycle के एंजाइम है, केवल एक एंजाइम ऐसा है सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज जो मेम्ब्रेन बाउंड है। Oxidative phosphorylation take place in outer mitochondrial membrane. Outer mitochondrial membrane नहीं, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे ETS है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे होता है। तो नीट 2018 का क्वेश्चन है, ये वाला स्टेटमेंट गलत है, गलत स्टेटमेंट ही पूछ रहा, तो ऑप्शन सी को चुन लीजिए, आगे बढ़िए। ग्लाइकोलिसिस अकर इन साइटोसोल, बिल्कुल ठीक बात है, ग्लाइकोलिसिस साइटोसोल में होती है। A plant hormone use for inducing morphogenesis in plant tissue culture. वो प्लांट हार्मोन का नाम बताइए जो मार्फोजेनेसिस कराएगा, डिफ्रेंसिएशन करा देगा, तो उसके लिए हमारा साइटोकाइनिन जिम्मेदार है, ठीक है। जिब्रेलिक एसिड इंटरनोड की लेंथ को बढ़ाता है, एब्सिसिक एसिड एब्सिशन को फॉल करता है, और इथाइलिन हमारा फ्रूट राइपनिंग को प्रमोट करता है। Correct answer is cytokinin. Cytokinin is basically used to promote cell division in roots and shoot with the help with combination with auxin. Auxin की प्रेजेंस और साइटोकाइनिन की प्रेजेंस से हमारे परमानेंट टिश्यू भी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में कन्वर्ट हो सकते हैं। They help in cell growth and differentiation, differentiation morphogenesis. The callus formation cells divide होके जो ग्रुप ऑफ सेल्स बनाती हैं अनडिफरेंशिएटेड सेल्स, उसके लिए कैलस बोलते हैं। तो ऑप्शन मार्फोजेनेसिस का क्या है? साइटोकाइनिन मार्फोजेनेसिस कराने को हेल्प कर रहा। Match column 1 with column 2, ठीक है कर लेते हैं। नेचुरल ऑक्सिन्स क्या है? नेचुरल ऑक्सिन्स हमारे इंडोल एसिटिक एसिड है। सिंथेटिक ऑक्सिन क्या है? ये है naphthalene acetic acid. Bakanae disease rice किसकी वजह से हो रही? जिब्रेलिन्स की वजह से हो रही। नेचुरल साइटोकाइनिन क्या है? जियाटिन है। तो हमारा natural auxin indole acetic acid, A के आगे आप लिखिए 3, सिंथेटिक ऑक्सिन के आगे आप लिखिए 2 1 3 A 3 B 1। Bakanae disease gibberellic acid, C के आगे आप लिखिए 4 और डी के आगे आप लिखिए नेचुरल साइटोकाइनिन जियाटिन। तो ये वाला आपका आंसर हो गया ए, ठीक है जी। चलिए ए आंसर ठीक। नेचुरली अकरिंग ऑक्सिन क्या है? Indole acetic acid, indole 3 butyric acid, indole 3 propionic acid, ये हमारे नेचुरल ऑक्सिन्स के नाम है। सिंथेटिक ऑक्सिन्स में naphthalene acetic acid, NAA naphthalene acetic acid, 2,4 dichloro diphenoxy acetic acid, 2,4-D dichloro diphenoxy acetic acid. Bakanae disease किसकी वजह से? Deficiency of gibberellic acid. Some of naturally occurring cytokinin, zeatin and 6 furfuryl aminopurine. ये शायद आपकी बुक का नहीं है नाम, तो इसको यहाँ से उठा लीजिएगा, लिख लीजिएगा। कॉम्बिनेशन पहले ही मिला दिया मैंने, आगे चलता हूँ।
Which one of the following is the correct matching of the site of action of given substrate, the enzyme acting on it and the product? Stomach में फैट का डाइजेशन नहीं होता, स्टमक में केवल प्रोटीन्स का डाइजेशन होता। आगे बढ़ जाइए। ड्यूडेनम, ड्यूडेनम में आपका ट्राइग्लिसराइड पर ट्रिप्सिन, ट्राइग्लिसराइड ये हो गए फैट्स आपके, ट्रिप्सिन हमारा प्रोटियोलिटिक एंजाइम है, यहाँ पे अगर लाइपेज लिखा होता तो आगे बढ़ने की जरूरत थी, बढ़ जाइए आगे। स्मॉल इंटेस्टाइन में स्टार्च काम करेगा और स्टार्च उसको एमाइलेज, स्टार्च पे एमाइलेज एंजाइम काम करेगा और उसको डाइसैकेराइड के लेवल तक तोड़ देगा। ठीक है, इसको टिक करिए, 4 नंबर पकड़िए, आगे बढ़िए। स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन पैक कर रहा पेप्सिन, पेप्सिन आपको गैस्ट्रिक जूस में मिलता है, तो ये स्टमक का हार्मोन, स्टमक में मिलने वाला एंजाइम है, तो यहाँ पे इसका स्मॉल इंटेस्टाइन पेप्सिन का मैच नहीं बनता, ये गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, सी को टिक लगाइए, आगे बढ़िए। Select the correct statement. Expiration occur due to the external intercostal muscles. Intrapulmonary pressure is lower than the atmospheric pressure during inspiration. यही हो रहा है। इंस्पिरेशन में क्या हो रहा है? डायफ्राम हमारा डोम शेप्ड है, कॉन्ट्रैक्ट होगा, फ्लैट हो जाएगा, फ्लैट हो जाने से एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में थोरेसिक हमारा चैम्बर का वॉल्यूम बढ़ जाएगा, थोरेसिक चैम्बर का वॉल्यूम बढ़ने से पल्मोनरी वॉल्यूम बढ़ जाएगा, पल्मोनरी वॉल्यूम बढ़ने से इंट्रापल्मोनरी प्रेशर फॉल हो जाएगा, बाहर का प्रेशर ज़्यादा है तो बाहर से हवा अंदर आ जाएगी, इंस्पिरेशन हो गया। यही इसका सही जवाब है। Intrapulmonary pressure is lower than the atmospheric pressure during inspiration, इसको टिक लगाइए, लेकिन आगे के दो भी पढ़ लीजिए। Inspiration occur when atmospheric pressure is less, अरे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेस है, इंट्रापल्मोनरी प्रेशर ज़्यादा तो एक्सपिरेशन होगा भाई। Expiration is initiated by contraction of diaphragm, by relaxation of diaphragm. तो ये आपका सही जवाब क्या है? बी वाला, बी को टिक करिए, आगे बढ़िए। Approximately 70% of carbon dioxide absorbed by the blood is transported in the lungs in the form of bicarbonate. 70% in the form of bicarbonate, 7% in the form of carbaminohemoglobin and 23% in the form of 23% in the form of carbaminohemoglobin, 7% in the form of carbonic acid dissolved in plasma. Dissolved in plasma and attached with hemoglobin, 23% attached with hemoglobin, dissolved in plasma 7% and 70% in the form of bicarbonate. तो आपका आंसर हो जाएगा एस बाइकार्बोनेट आयन। ठीक, चलिए आगे। इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन क्या है? Protein product of macrophages, macrophage secrete नहीं करते, Protein secreted by virus, virus infected cell इसको सिक्रीट करेगी इंटरफेरॉन को। इनका काम क्या है? तो वायरस इन्फेक्टेड सेल सिक्रीट करती है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती है और जो अगल बगल की नेबरिंग हमारी सेल्स हैं, नॉर्मल सेल्स, उनको प्रोटेक्ट करती है, वायरस के रेप्लिकेशन को इंटरफेयर करेगी, इसीलिए इसका नाम लिख रखा गया है इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन टर्म जो दिया गया है ये इंटरफेयर करती है वायरस के रेप्लिकेशन को, उसके डीएनए वगैरह को या आरएनए को, जेनेटिक मटेरियल को रेप्लिकेट करने से रोकेगी। Pick the wrong with reference to the erythroblastosis fetalis. Erythroblastosis fetalis disease related to RH factor. जी हाँ, RH factor बनेगा, RH antibody को RH factor बोल रहे हैं। No antibody developed in plasma in response to transfusion of RH antigen. अगर RH negative में आपने RH positive blood दे दिया या किसी वजह से आ गया तो एंटीबॉडी बनेगी। ये स्टेटमेंट गलत है कि no antibody develop, antibody develop हो जाएगी। RH factor was discovered in rhesus monkey, ठीक बात है। In general RH positive blood can not be transfused to RH negative, ये बात भी ठीक है। तो गलत बात कौन सी है? गलत बात है नो एंटीजन एंटीबॉडीज डेवलप, कि एंटीबॉडी डेवलप नहीं होगी अगर RH antigen आ गया, डेवलप हो जाएगी। और RH antibody जो है, RH factor, ये IgG type की एंटीबॉडी है, प्लासेंटा को पार कर सकती है। ये बात समझ में आई? नहीं समझ में आई तो आगे समझाऊंगा। अब फॉल इन GFR, GFR में अगर फॉल हो जाएगा तो क्या होगा? GFR में फॉल हो जाएगा तो हमारा renin angiotensin aldosterone system, RAAS system activate हो जाएगा। रेनिन सिक्रीट करेगा, कौन सिक्रीट करेगा? तो हमारा जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल सिक्रीट करेंगी रेनिन। और रेनिन एक्ट करेगा किस पे? रेनिन एक्ट करेगा एल्डोस्टेरोन का सिक्रीशन कराएगा, सोडियम एब्जॉर्ब होगा, सोडियम के साथ वाटर एब्जॉर्ब होगा, तो हमारा नॉर्मल की तरफ चल देगा क्या? ये GFR जो लो हो गया है। Renin angiotensin aldosterone system RAAS. और रेनिन क्या करता है? रेनिन एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन 1 और एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट कराता है। एंजियोटेंसिन 2 पावरफुल कॉन्स्ट्रिक्टर है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कराएगा, जिससे कि GFR बढ़ेगा क्योंकि ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा juxta glomerular cells renin secrete करती हैं, ये होता है। A fall in GFR activates juxtaglomerular cells of kidney to release renin, which activate the renin angiotensin aldosterone system. Signaling pathway responsible for regulating blood BP. BP normal होने से GFR भी नॉर्मल हो गया। Sliding filament theory, sliding filament theory क्या बताती है? तो स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी ये बताती है कि ये हमारा सार्कोमियर और इससे अटैच है आपके एक्टिन फिलामेंट, इसके बीच में है मायोसिन फिलामेंट, फिर एक्टिन फिलामेंट, और ये एक दूसरे पे स्लाइड करते हैं। स्लाइड करके एक्टिन फिलामेंट अंदर आ जाएगा डार्क बैंड के नीचे, तो डार्क बैंड की लेंथ तो उतनी बनी रहेगी लेकिन हमारे लाइट बैंड की लेंथ छोटी हो जाएगी आई, ठीक है जी। व्हेन ये एक दूसरे पे स्लाइड करेंगे, when myofilament slide past each other actin filament shorten while myosin filament do not shorten. कोई भी नहीं हुआ, वो तो उसके नीचे सरक के आ गया, तो शॉर्टन एक्टिन होगा ना मायोसिन होगा। हाँ सरक के आएगा, एक्टिन मायोसिन फिलामेंट शॉर्टन नहीं, शॉर्टन नहीं होंगे। Actin and myosin filament do not shorten, यही आप टिक करिए, but rather slide past each other, उसके नीचे सरक के आ जाएगा और इस वजह से आपका मायोसिन जहाँ पे है प्रेजेंस, डार्क बैंड की लेंथ उतनी बनी रहेगी लेकिन लाइट बैंड की लेंथ छोटी हो जाएगी। स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी ये बताती है कि ना तो एक्टिन का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है ना मायोसिन का, और दोनों एक दूसरे पर स्लाइड कर रहे हैं। क्रॉस ब्रिज जब बनते हैं एक दूसरे पर स्लाइड करेंगे और मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी।
ठीक। When a neuron is in resting state not conducting any impulse, the axonal membrane is, तो ये हमारा उस समय सोडियम पोटेशियम पंप काम कर रहा होता है, 3 सोडियम को बाहर छोड़ आएगा, 2 पोटेशियम को अंदर ले आएगा। यहाँ पे चैनल्स हैं, आयन गेटेड चैनल्स हैं, सोडियम अंदर आ नहीं पाएगा, चैनल्स बंद है। लेकिन पोटेशियम में दो तरह के चैनल हैं, ध्यान से सुन लो। कुछ चैनल हैं जो वोल्टेज ऑपरेटेड है, कुछ चैनल हैं जो हर समय खुले रहते हैं, थोड़े बहुत चैनल ऐसे हैं जो हर समय खुले रहते हैं। इसलिए रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में सोडियम की तुलना में पोटेशियम ज़्यादा डिफ्यूजेबल है। तो comparatively more permeable to sodium गलत, comparatively more permeable to potassium and nearly impermeable to sodium, ये ठीक है आपका। सो उस समय मेम्ब्रेन कैसी कंडीशन दिखा रही है, एक्सोनल मेम्ब्रेन, एक्सोनल मेम्ब्रेन दिखा रही है कि more permeable to potassium, potassium के लिए मोर परमिएबल है, नियरली इम्परमिएबल टू सोडियम। ये वाला आंसर ठीक है, इसको चुन लीजिए। हाँ जी, तो इसका मतलब है कि जब ये resting membrane potential, resting condition में रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल कौन इस्टेब्लिश करता है, सोडियम पोटेशियम पंप। 3 सोडियम बाहर छोड़ देता है, 2 पोटेशियम अंदर ले आता है। कुछ पोटेशियम चैनल हर समय खुले, इसलिए कंपेरेटिवली मोर परमिएबल है हमारी पोटेशियम आयन के लिए मेम्ब्रेन। ओके, चलिए नेक्स्ट। बटरफ्लाई आपको सबसे कम दिन के लिए रहेगी आपकी, बटरफ्लाई आ जाएगी। बटरफ्लाई अपनी 2 हफ्ते लगभग। उसके बाद हम अरा rose plant 5 to 7 year, उसके बाद हमारा क्रो लगभग 15 ईयर, उसके बाद हमारा क्रोकोडाइल 60 to 70, 60 अपनी बुक में मेंशन, और पैरट 140। तो ये इसकी सीरीज हो जाएगी। बटरफ्लाई, बटरफ्लाई के बाद रोज़, रोज़ के बाद क्रो, ए, ए के बाद डी, डी के बाद C, B E, A D C B E। ठीक है जी, इसमें जो आपके मेंशन नहीं है नोट कर लीजिएगा। चलिए, which one of the following statement is incorrect? Chasmogamous flower always exhibit geitonogamy, cleistogamous flowers always exhibit autogamy. Correct पूछ रहा, क्लिस्टोगैमस फ्लावर हमेशा ऑटोगैमी, ये बात बिल्कुल ठीक है। Chasmogamous flowers always exhibit geitonogamy, ये जरूरी नहीं कि हमेशा जीटोनोगैमी ही वो दिखाए। उसमें चास्मोगैमस फ्लावर अगर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सेम समय पे अगर वो मैच्योर हो गए और उनके बीच में कोई बैरियर नहीं है तो ऑटोगैमी भी दिखा सकता है। क्लिस्टोगैमी वो है जो ओपन ही नहीं हो रहा है, जो फ्लावर ओपन ही नहीं हो रहा, तो बंद में हमेशा क्या होगा, ऑटोगैमी होगी। ऑटोगैमी क्या है कि सेम फ्लावर का पॉलन ग्रेन उसी फ्लावर के पिस्टल पे जाके लैंड हो जाए, वो होती है ऑटोगैमी। और जीटोनोगैमी क्या है, जीटोनोगैमी है कि एक ही प्लांट है लेकिन फ्लावर अलग अलग है, तो मेल फ्लावर अलग है और फीमेल फ्लावर अलग है, तो मेल फ्लावर से निकला पॉलन ग्रेन फीमेल फ्लावर पे जाके लैंड हो रहा है लेकिन उसी प्लांट का, तो वो कहलाती है जीटोनोगैमी। और जीनोगैमी होती है कि प्लांट ही अलग हो, दोनों प्लांट अलग हो, प्लांट अलग अलग हो, तो एक प्लांट के फ्लावर से निकला पॉलन ग्रेन दूसरे प्लांट पे जाके पिस्टल पे लैंड कर रहा, तो वो होती जीनोगैमी।
तो chasmogamous flower always exhibit xenogamy, हम ये बात नहीं कह सकते। हाँ, cleistogamy flowers always exhibit autogamy, जब वो ओपन ही नहीं हो रहा है, एंथेसिस ही नहीं हो रही, तो हमेशा उसमें क्या होगी, ऑटोगैमी ही होगी। Chasmogamous flower never exhibit geitonogamy, अब ये भी नहीं है कि नेवर एग्जिबिट, ये भी नहीं कह सकते, ये स्टेटमेंट भी नहीं दे सकते। Cleistogamy flowers exhibit both auto and geitono, auto तो करेगा, जीटोनोगैमी नहीं कर सकता। स्टेटमेंट कौन सा ठीक है, बी ठीक है। Seminal plasma is human male is rich in, किस में रिच होगी सेमाइनल प्लाज्मा, किससे बनती है, तीन हमारे एसेसरी ग्लैंड्स हैं उसके सिक्रेशन से, prostate, bulbourethral and seminal vesicles. तो उसमें फ्रुक्टोज और कैल्शियम बहुत मिलता है और फ्रुक्टोज और कैल्शियम से रिच होती है सेमाइनल प्लाज्मा हमारी। ठीक, choose the correct right statement. तो ये by the end of the month of pregnancy the first movement of the foetus and appearance of, by the end of the month of pregnancy. अब आप इसमें लिख लो क्या क्या चीज छूट गई, the human heart develops कर लो, the human heart develops कर लीजिए। चलिए ठीक है जी, अब हम लोग देख लेते हैं। By the end of the dash month of pregnancy limbs and digit यहाँ पे हो जाएगा 2 मंथ पे। ह्यूमन हार्ट कब डेवलप होता है, 1 मंथ पे। The first movement of foetus and appearance of hair कब होती है, 5th month पे। और by end of the most of the major organ system form 3rd month पे। ये हो गया आपका एग्जाम्पल आंसर। तो हमारा आंसर हो जाएगा by the end of the first month of pregnancy the human heart develops and you can hear the heart beat with the help of stethoscope. By the end of the fifth month, fifth month के खत्म होते होते first movement of foetus and appearance of fine hair over the head दिख जाएंगे। सेकंड मंथ के खत्म होते होते तक लिम्ब डिजिट बन जाती है, लिम्स और डिजिट बन जाएंगे। और थर्ड मंथ के खत्म होते होते तक मेजर ऑर्गन सिस्टम बन खत्म हो जाता है। इसको ऐसे ही रट लीजिएगा लिख के, इसी से क्वेश्चन फॉर्म कर देते हैं वो। आजकल ज़्यादा आपको NCERT based single liner question देते हैं। Consider the following statement given below and answer the directed thereafter. Medical termination of pregnancy during the first trimester is generally safe, बिल्कुल ठीक बात है। Generally chances of conception are nil until the mother breast feed the infant up to the 2 year, 2 year नहीं 6 मंथ तक। तो ये स्टेटमेंट गलत है। लगभग 6 महीने तक अब ये देखा गया लैक्टेशनल एमिनेरिया जिसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव का एक सब कैटेगरी, तो इसमें 6 महीने तक एक्टिवली लैक्टेटिंग मदर में 6 महीने तक और चांसेस नहीं है कंसीव करने के। Intrauterine devices like copper T are effective contraceptive, बिल्कुल ठीक बात है। Contraceptive pills may be taken up to 1 week after coitus to prevent conception, may be taken up to 1 week after, ये गलत है स्टेटमेंट। तो हमारा स्टेटमेंट सही कौन से हैं, ए और सी। ए और सी को सही कर लीजिए, डी आगे बढ़िए।
अब पेडिग्री एनालिसिस पे आ जाइए। In the following human pedigree the filled symbols represent the affected individual, identify the given pedigree. तो पेडिग्री आप देखते ही एक सेकंड में आपने नतीजा निकाल लिया, ये रिसेसिव ट्रेट है। अगर ऊपर वाली जनरेशन में हस्बैंड और मदर अगर इसमें नहीं दिखा रहे, हस्बैंड और वाइफ में, फादर और मदर या हस्बैंड वाइफ कह लीजिए, इसमें डिजीज नहीं है, नीचे डिजीज है, इसका मतलब है कि ये रिसेसिव ट्रेट है। अब सवाल ये उठता है कि ऑटोसोमल रिसेसिव है कि सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, ठीक है जी। तो इसके सेक्स लिंक्ड रिसेसिव होने के ज़्यादा चांस है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव होने के ज़्यादा चांस है, क्योंकि सिंगल एक्स भी डिफेक्टिव मेल में डिजीज दिखा देगा। तो इस पर एक सिंगल एक्स डिफेक्टिव दे दीजिए, इसको एक एक्स डिफेक्टिव दे दीजिए, इसको कैरियर बना दीजिए। तो यहाँ पर डिजीज इसलिए हो गई क्योंकि फीमेल का एग डिफेक्टिव एलील वाला मदर फादर के स्पर्म से जिस पर डिफेक्टिव एलील है फ्यूज हुआ, फ्यूजन हुआ और यहाँ बन गई ये फीमेल, इस पर डिजीज आ गई। इसने आगे अपने किसको, सन को वो एक्स नहीं दिया, नॉर्मल वाला दिया, और डॉटर को एक्स दे दिया इसने डिफेक्टिव वाला। जब ये डॉटर फॉर्मेशन हुआ है, इसका गैमीट, इस मदर का गैमीट इसके काउंटर पार्ट इसके हस्बैंड से जब फ्यूज हुआ, स्पर्म तो नॉर्मल था, यहाँ डिजीज नहीं है, लेकिन यहाँ पे डिजीज है। इस पर डिजीज इसलिए है क्योंकि इस पर दोनों ही डिफेक्टिव एलील हैं। दोनों डिफेक्टिव एलील होंगे तभी डिजीज आएगी। दोनों डिफेक्टिव एलील होने से, दोनों डिफेक्टिव एलील होने से डिजीज आएगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि नीचे ये सन ना बचता, यहाँ पे भी एक्स लिंक्ड अगर ये होता डिजीज आ जाती। इसका मतलब क्या हुआ, ये ऑटोसोमल लिंक डिजीज हो गई, ये ऑटोसोमल लिंक डिजीज हो गई। अगर ये एक्स, भाई पहले तो रिसेसिव है नो डाउट, अब अगर ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव है, इस पर दोनों डिफेक्टिव एलील दीजिए कि यहाँ डिजीज शो हो जाए, तो यहाँ ये सन कैसे बच गया, ये सन पे भी डिजीज आ जाती। एक तो उसको एक्स मदर कंट्रीब्यूट करेगी ना, इस सन पे डिजीज नहीं है, इसका मतलब ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव का नहीं ऑटोसोमल रिसेसिव का एग्जाम्पल है। बिल्कुल क्लियर? नहीं समझ में आ रही बात? अरे भैया ये देखो ना, इन दोनों के नीचे डिजीज आई, यहाँ पे डिजीज नहीं है, रिसेसिव है, यहाँ से तो ये पता लग गया। और रिसेसिव में इस पर तभी डिजीज होगी जब ये होमोजाइगस होगी, होमोजाइगस रिसेसिव के केस में यहाँ डिजीज होगी। तो दोनों एक्स डिफेक्टिव, यहाँ पे एक्स डिफेक्टिव सन को अपने देती ना देती तो यहाँ डिजीज आ जाती ना, यहाँ डिजीज आई नहीं, इसका मतलब ऑटोसोमल रिसेसिव का ट्रेट हो गया ये। ठीक, चलिए आगे। All of the following are part of operon. Operon के सभी ये पार्ट हैं, कौन सा नहीं है? तो ओपेरॉन आप देखेंगे कि इसमें ग्रुप ऑफ जीन्स हैं जो सिंगल यूनिट की तरह काम करते हैं, खूब सारे जीन्स हैं जो सिंगल यूनिट की तरह काम करते हैं। और ओपेरॉन में एक आपका होगा प्रमोटर, उसके बाद होगा ऑपरेटर, ऑपरेटर के बाद होगा हमारा स्ट्रक्चरल जीन्स, तो प्रमोटर जीन होगा, ऑपरेटर जीन होगा, और आखिरी में आके स्ट्रक्चरल जीन्स होंगे, कितने भी हो सकते हैं।
ये है, और साथ में एक रेगुलेटर जीन होगा। तो रेगुलेटर, प्रमोटर, ऑपरेटर और हमारे स्ट्रक्चरल जीन्स, इनसे बना होता है ओपेरॉन। ठीक है जी। तो ऑपरेटर भी है, प्रमोटर भी है, स्ट्रक्चरल जीन्स भी है, इन्हांसर इसका पार्ट नहीं है। उसने पूछा है कौन इसका पार्ट नहीं है, तो रेगुलेटर जीन होता है, रेगुलेटर जीन रेगुलेटरी प्रोटीन बनाता है। प्रमोटर वो साइट है जहाँ से आके हमारा DNA dependent RNA polymerase attach होगा, और ऑपरेटर वो साइट है जहाँ पे रेगुलेटर जो प्रोटीन बनी वो आके बाउंड होती है। तो इसमें आपको क्या मिलेगा ओपेरॉन में? प्रमोटर भी मिलेगा, ऑपरेटर भी मिलेगा, स्ट्रक्चरल जीन्स भी मिलेंगे। नहीं मिलेगा तो इन्हांसर नहीं मिलेगा, इन्हांसर पार्ट नहीं है। In a population of 1000 individual 360 belong to 1000 individuals की पॉपुलेशन है, 360 उसमें होमोजाइगस डोमिनेंट है, कैपिटल ए कैपिटल ए दोनों डोमिनेंट एलील, 480 उसमें हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है और 160 उसमें होमोजाइगस रिसेसिव है। अब आपसे पूछ रहा है based on this data frequency बताइए कैपिटल ए की डोमिनेंट एलील की। तो 1000 इंडिविजुअल्स में से 160 इंडिविजुअल्स, 160 इंडिविजुअल्स किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? 160 इंडिविजुअल क्यू स्क्वायर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो क्यू स्क्वायर आपका है कितना? 160 out of 100 means 0.16। Q square आपका है 0.16, तो क्यू की वैल्यू आप रिसेसिव एलील की फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं, अंडर रूट कर दीजिए। अंडर रूट करने पे कितनी आ जाएगी? 0.4 आ जाएगी क्यू की वैल्यू, क्योंकि 0.16 का अंडर रूट कितना हो जाएगा? 0.4। अब क्यू रिसेसिव एलील की फ्रीक्वेंसी, चलो अगली स्लाइड पर चलता हूँ, यहाँ पे आपको इस स्लाइड पर समझो आप। आउट ऑफ 1000 में से आपके 160 हैं होमोजाइगस रिसेसिव, जिनमें ये lower A lower A homozygous recessive 160 हैं। तो 1000 में से 160, इसकी परसेंटेज निकालिए ना आप, 16% हो गए। 16% का मतलब क्या? 16 आउट ऑफ 100 मतलब 16 फ्रीक्वेंसी उसकी होमोजाइगस रिसेसिव ऑर्गेनिजम्स की फ्रीक्वेंसी। क्यू स्क्वायर की फ्रीक्वेंसी 0.16 है, तो हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं ना, अंडर रूट कर दीजिए, क्यू की वैल्यू आ जाएगी, Q is equal to under root Q square. Q square को अंडर रूट किया आपने, 0.16 को अंडर रूट किया, 0.4 आ गया, 0.4 हो गई हमारी क्यू। तो आप पी को कैलकुलेट कर सकते हैं ना। क्यू ये क्या कहता है? हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल कहता है P plus Q is equal to 1, मतलब डोमिनेंट एलील की फ्रीक्वेंसी और रिसेसिव एलील की फ्रीक्वेंसी किसी भी पॉपुलेशन में स्टेबल रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, अगर 5 प्रोसेस नहीं हो रहे। कौन से 5 प्रोसेस नहीं हो रहे? जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नहीं हो रहा, जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं हो रहा, जेनेटिक माइग्रेशन नहीं हो रहा, और साथ के साथ नेचुरल सिलेक्शन और म्यूटेशन नहीं हो रहा। अगर ये 5 चीज़ें नहीं हो रही तो P plus Q will remain the same over several generation. उसको आपने पुट कर दिया, P की वैल्यू निकाल ली, 1 माइनस 0.4, 0.6 आ गई। तो डोमिनेंट एलील की फ्रीक्वेंसी कितनी है? 0.6 है। ठीक है, इससे ज़्यादा टफ आपको नहीं आएगा, 0.6 आंसर हो गया। चलिए आगे, आगे कह रहा है which one of the following option given the correct matching of the disease with its causative organism and mode of infection. Typhoid Salmonella typhi की वजह से हो रहा है, इंस्पायर्ड एयर में ड्रॉपलेट की वजह से हो रहा है। टाइफॉइड साल्मोनेला टाइफाई से हो रहा है, इंस्पायर्ड एयर से हो रहा है ड्रॉपलेट्स की वजह से। जबकि टाइफॉइड किससे होता है? कॉन्टामिनेटेड फूड और कॉन्टामिनेटेड फूड से और साथ में वाटर से होता है। तो ये आपका पॉजिटिव एजेंट तो ठीक दिया, मोड ऑफ ट्रांसमिशन ठीक नहीं है। निमोनिया स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया से हो रहा है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन ये ठीक है, इसको आप टिक कर लीजिए। एलिफेंटियासिस वोकेरिया बाइनक्रॉफ्टी की वजह से हो रहा है, लेकिन ये क्यूलेक्स मॉस्किटो के फीमेल के बाइट से होता है, इन्फेक्टेड वाटर से नहीं होता, तो ये भी गलत है। अब आइए मलेरिया, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स इसका पॉजिटिव एजेंट है, लेकिन मलेरिया मेल एनोफिलीज के बाइट करने से नहीं, फीमेल एनोफिलीज के बाइट करने से होता है, तो ये वाला भी गलत है। आगे चलिए, A true breeding plant, true breeding plant क्या जो होगा हमारा होमोजाइगस डोमिनेंट या homozygous recessive. Always homozygous recessive नहीं कह सकते, होमोजाइगस डोमिनेंट भी हो सकता है। One that is able to breed of its own, produce due to cross pollination among unrelated, cross pollination करेंगे हाइब्रिड हो जाएगा। Near homozygous and produce offspring of its kind, तो ये क्या हो जाएगा कि ये होमोजाइगस होगा और ऑफ स्प्रिंग अपने जैसी ही बनाएगा। तो आंसर क्या हो गया, डी हो गया। ठीक है जी, आंसर हो गया इसका D. Which one of the following is wrong matching of microbe and industrial product while the remaining three are the same? Yeast से हमारा स्टैटिन्स मिलते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, इस चीज से हम लोग ले रहे हैं स्टैटिन्स, मोनास्कस परपुरिया से स्टैटिन्स ले रहे हैं, एसिटोबैक्टर एसिटी से एसिटिक एसिड बना रहे हैं, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम से ब्यूटारिक एसिड बना रहे हैं, lactic acid lacto acid bacillus से बनवाते हैं, ये आपका मैच गलत है। एस्पर्जिलस नाइगर से सिट्रिक एसिड, ये भी ठीक है, तो ये वाला Clostridium butylicum butyric acid produce करता है, ना कि लैक्टिक एसिड, यही गलत है, यही आपसे पूछा गलत कौन सा। आगे चलिए, the function of a selectable marker, selectable marker को हम लोग वेक्टर में सिलेक्टेबल मार्कर रख देते हैं, ज़्यादातर वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होते हैं। अब आपने कोई फॉरेन जीन इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया इस वाली पोर्शन में, ये हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस PBR का, ये एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस। अब टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस में दो आपकी रिकॉग्निशन साइट है, किस किस की, बाम और साल की। आपने बाम को इस्तेमाल कर लिया या साल को इस्तेमाल कर लिया as a restriction endonuclease. Balm को इस्तेमाल करके आपने अगर rDNA बनाया है तो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन वाली क्वालिटी उसकी चली जाएगी। इस वाले प्लाज्मिड से जो ट्रांसफॉर्म्ड होगा वो टेट्रासाइक्लिन पे प्लेटिंग करेंगे और सर्वाइव नहीं करेगा। तो हम लोग को सिलेक्टेबल मार्कर की सहायता से हम लोग ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को पहचान पाते हैं, और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को हम ग्रो करा के क्या करेंगे, हम ट्रांसफॉर्मेंट को ग्रो कराएंगे, उसका कल्चर फॉर्मेशन करेंगे। तो इससे सिलेक्टेबल मार्कर का फंक्शन क्या है, elimination of non transformant and permitting transformant to make culture. हम लोग इसी को करेंगे, ट्रांसफॉर्मेंट को एलिमिनेट कर देंगे और ट्रांसफॉर्मेंट को ग्रो करवाएंगे।
RNA interference involve, RNA interference में जो आरएनए बना तो हम लोग उसमें पहले ही सीडीएनए इस तरह से इंट्रोड्यूस कर देते हैं, पहले ही निमेटोड स्पेसिफिक डीएनए इस तरह से इंट्रोड्यूस कर दिया कि दोनों स्ट्रैंड का उसका ट्रांसक्रिप्शन होगा, तो मैसेंजर आरएनए सेंस भी बन रहा है, एंटी सेंस भी बन रहा है, पहले ही उसमें दोनों तरह के एमआरएनए में बने हुए हैं। अब जैसे ही उस पर इन्फेक्शन हुआ, इन्फेक्शन होते ही यहाँ पे हमारा, क्योंकि उसका काउंटर पार्ट पहले ही मैसेंजर आरएनए का है, साइलेंसिंग हो जाएगी, वो डबल स्ट्रैंड मैसेंजर आरएनए में बदल जाएगा, ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगी। तो साइलेंसिंग हम लोग करा रहे हैं, silencing of specific messenger RNA due to complementary RNA, ये है हमारा आरएनए इंटरफेरेंस। ठीक है जी, आगे चलिए, option B, silencing of specific RNA due to complementary RNA. अब हमारा अगला आ रहा है, people who has migrated from plains to an area adjoining Rohtang Pass about 6 month back. तो 6 मंथ बैक गए थे तब क्या था, तब उनके शरीर में RBC have the usual RBC count but their haemoglobin has ना suffer from altitude sickness. तब उनको एल्टीट्यूड सिकनेस हुई थी जब वो गए थे आज से 6 महीने पहले, जो रोहतांग पास पे हाई एल्टीट्यूड पे गए प्लेन से, तो उनको क्या होगा, हाई एल्टीट्यूड हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे पार्शियल प्रेशर, ऑक्सीजन का एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है, प्रेशर कम होने से ऑक्सीजन की डिलीवरी टिश्यू लेवल पे कम हो जाएगी, तो सिम्टम्स लाइक नोजिया, फटीग वगैरह होंगे, जिसको हम एल्टीट्यूड सिकनेस बोलते हैं। आज से 6 महीने पहले, अब तक तो वो एक्लेमेटाइज हो चुके, adaptation हो चुकी है, आरबीसी काउंट बढ़ गया और हीमोग्लोबिन की एफिनिटी कम हो गई है, ताकि जल्दी से डिलीवरी दे दे ऑक्सीजन को। Which one of the following process during decomposition is correctly described? Fragmentation carried out by organism such as earthworm. यही अर्थवॉर्म क्या करता है, डिट्रिटस पे ग्रो करता है, डिट्रिटस को छोटे छोटे टुकड़ों में फ्रेगमेंटेशन कर देगा। Humification leads to accumulation of dark coloured substance humus with undergo microbial action at very fast rate, very fast rate नहीं वेरी स्लो रेट, इसलिए ये ऑप्शन, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। Catabolism last step in decomposition under fully anaerobic, fully anaerobic नहीं फुल्ली एरोबिक, तो ये भी आपका स्टेटमेंट जो है गलत हो गया। Leaching, water soluble inorganic nutrients rise to the top level, rise to the top level नहीं बल्कि वो अंदर चले जाते हैं धरती के, धरती में शिफ्ट कर जाते हैं, तो ये वाला भी आपका स्टेटमेंट गलत हो गया। स्टेटमेंट सही कौन सा, फ्रेगमेंटेशन। आगे चलिए, Which one of the following is not observed in biodiversity hotspot? Biodiversity hotspot में कौन सी चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी? स्पीसीज रिचनेस देखने को मिलेगी। एंडेमिज्म का देखने को मतलब है कि कुछ ऐसे जियोग्राफिकल वेल डेवलप्ड, वेल आपका कहिए कि जिनका कि कहिए वेल इस्टेब्लिश कह लीजिए या वेल डिफाइंड कह लीजिए, वेल डिफाइंड जियोग्राफिकल एरिया है जहाँ पे कुछ ऐसी स्पीसीज उग रही हैं जो केवल वहीं मिलती हैं, उसको बोलते हैं एंडेमिज्म। स्पीसीज रिचनेस भी मिलेगी, एंडेमिज्म भी मिलेगा, एक्सीलरेटेड स्पीसीज लॉस भी देखने को मिलेगा। जो नहीं मिलेगा देखने को, लेसर इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन नहीं मिलेगा। Lesser inter specific competition, inter specific competition है competition between two individuals of different species, तो ये नहीं हो रहा कि वहाँ पे आपको कंपटीशन कम देखने को मिले। ठीक है जी, आगे चलता हूँ, एक मिनट आपको होल्ड। हाँ जी, तो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट क्या है? बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट उस जगह पे बनाए जाते हैं जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा हो, बहुत तेज़ी से उस बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा हो, और एंडेमिज्म की वहाँ पे कुछ स्पीसीज ऐसी हों जो पर्टिकुलर उसी स्पीसीज वहीं पे मिलती हैं। कॉन्सेप्ट किसने दिया था? तो ये हमारे मेयर साहब ने दिया था, इसको याद रख लीजिएगा, डॉक्टर मेयर का नाम, कि इन्होंने हॉटस्पॉट का कॉन्सेप्ट डेवलप किया था। ठीक है, इतना आपके लिए काफ़ी है, आगे चलता हूँ। तो यहाँ पे आके आज का हमारा सेशन ख़त्म। उम्मीद करता हूँ आपको सेशन में इंटरेस्ट आया होगा। बने रहिए फिर हमारे साथ Sumo Biology के साथ, और रोज़ आपको इस तरह से नियर अबाउट 30 to 40 question, आज के मेरे ख्याल से 50 क्वेश्चन के अराउंड थे, तो हम लोग बने रहेंगे और इसी तरह से प्रिपरेशन करेंगे। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then good luck, good bye.